हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स 2024 में पूछे जाने वाला गणित का पेपर वायरल है। यहाँ पे जो प्रश्न आप सभी को कराएंगे, इन प्रश्नों को आप जरूर हल कर लीजिए। 27 फरवरी को आप सभी का गणित का पेपर है, जिसमें आप सभी का 100% गारंटी देते हैं कि जितने भी प्रश्न कराएंगे यही सब प्रश्न आने वाला है। तो आप वीडियो को स्किप मत कीजिएगा। यहाँ पे आप पेपर देख सकते हैं कि सभी पेपर जितने भी क्वेश्चन हैं, ये एक प्रकार का वायरल क्वेश्चन है। आपका पेपर का सेट देखिए 822 DW है, ठीक है। यहाँ पे क्या करना रहेगा आप सभी को कि अपना अनुक्रमांक लिखना रहता है प्रश्न पत्र पे, और यहाँ पे अपना नाम लिखेंगे, ठीक है। यहाँ पे देखिए गणित का जो पेपर है इसको हल करने के लिए जो आपका समय दिया जाएगा तीन घंटा पंद्रह मिनट का समय रहेगा, और पूर्णांक जो रहता है टोटल सत्तर नंबर का रहेगा। यहाँ पे कुछ नोट दिए गए हैं। पंद्रह मिनट जो होता है परीक्षार्थी को प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए समय निर्धारित किया गया है कि आप पंद्रह मिनट तक इस प्रश्न पत्र को एकदम डिटेल से पढ़ लीजिए, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे कुछ निर्देश दिए गए हैं। इस निर्देश के बारे में आप पहले से सभी जान रहे हैं, नहीं जानते हैं तो इस निर्देश में जो मुख्य पॉइंट आपको जानना जरूरी है वही पॉइंट आपको बता दे रहे हैं। यहाँ पे जो प्रश्न पत्र है इसमें दो खंड हो गए, अ और ब दो खंड में विभाजित है। खंड अ में बीस बहुविकल्पी प्रश्न हो गए जिसे ओ एम आर सीट पर इसका आंसर देना होगा, ठीक है। अब ये ओ एम आर सीट पर आपको किसी प्रकार का काट पीट नहीं करना है, न वाइटनर न इरेजर का प्रयोग करना है, आप सभी को पहले से पता है, फिर भी ये आप निर्देश जरूर पढ़ लीजिए। खंड ब में पचास अंक का विस्तृत प्रश्न है जिसे आपका उत्तर उत्तर पुस्तिका पे देना होगा। फिर इसके बाद देखिए कुछ मुख्य उतना इम्पोर्टेंट निर्देश नहीं है, इसको आप पढ़ना चाहे तो पढ़ सकते हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं, ठीक है। चलिए सीधे आपको प्रश्न हल कराते हैं। प्रश्न देखिए किस प्रकार के प्रश्न आपके बोर्ड के एग्जाम में आने वाले हैं, ठीक है। आपका खंड अ है, ठीक है, जिसमें बहुविकल्पी प्रश्न है। पहला प्रश्न है, देखिए इसको कैसे हल करेंगे। निम्नलिखित संख्याओं में परिमेय संख्या है। देखिए परिमेय संख्या का मतलब क्या होता है कि जिसे आप P अपान Q के रूप में लिख सकते हैं उसे हम परिमेय संख्या कहते हैं। यहाँ पे देखिए परिमेय संख्या देखिए करड़ी में नौ है, जिसका वर्गमूल देखिए इसको पहचानने का एक और तरीका है कि जिसका वर्गमूल आप निकाल सकते हैं वो परिमेय संख्या के अंतर्गत आएगा। जैसे देखिए करड़ी नौ, करड़ी नौ का वर्गमूल निकल जाएगा तीन, इसका मतलब परिमेय संख्या यही होगा, इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही होगा। यहाँ पे देखिए कड़ी तीन क्या इसका वर्गमूल निकलेगा नहीं, तो ये परिमेय संख्या नहीं है, एक अपरिमेय संख्या है, इसका वर्गमूल नहीं निकाल सकते हैं तो ये भी इसका सही जवाब नहीं होगा। यहाँ पे देखिए जीरो दशमलव एक जीरो एक एक जीरो एक एक डॉट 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 दिया है, यानी कि ये संख्या आपका क्या होगा कि आपका अनंत तक चलता रहेगा इसी तरह, ये भी परिमेय संख्या नहीं है। परिमेय संख्या का मतलब होता है जिसे पी अपान क्यू के रूप में लिख सकते हैं उसे आप क्या कर सकते हैं परिमेय संख्या। और ये भी एक तरीका है कि जिसका वर्गमूल जिस संख्या का निकलता होगा वह भी परिमेय संख्या के अंतर्गत आता है, ठीक है। ये आप जानते रहिए नियम को।
देखिए अब दूसरा नियम, दूसरा सवाल देखिए, दूसरे सवाल को आपको ट्रिक से बताएंगे, ठीक है। बहुविकल्पी प्रश्न है तो इसे आप ट्रिक से बोर्ड के एग्जाम में कैसे हल करेंगे, बस आप इस सवाल को चुटकियों में हल कर लेंगे। बस आप यहाँ पे ध्यान से देखिए, रैखिक समीकरण युग्म यक्स प्लस वाई बराबर दस, यक्स माइनस वाई बराबर चार का हल होगा। इसको आपको हल करने की जरूरत नहीं है। यदि बोर्ड के एग्जाम में यदि सवाल आ जाता है जिसको एकदम मैथ के बारे में एकदम कुछ भी नहीं पता है, ये भी सवाल आप चुटकियों में हल कर लेंगे। देखिए कैसे हल करेंगे। यहाँ पे यक्स और वाई का मान कितना है दस, यानी कहने का मतलब यहाँ पे जो दो संख्या यक्स और वाई का मान दिया उसका योग कितना आना चाहिए, दस आना चाहिए, और घटाने के बाद चार आना चाहिए, बस यही देखना है। देखिए पाँच में दो जोड़ेंगे तो सात होगा, तो दस तो आ नहीं रहा है, तो ये जवाब आपका नहीं होगा। देखिए सात माइनस तीन होगा, यानी घटाएंगे सात में से तीन गया चार होगा, लेकिन सात में तीन जुड़ेगा नहीं जुटेगा, यानी कि सात में से तीन घटेगा तो ये तो दस आएगा नहीं, ये भी जवाब नहीं होगा आपका। यहाँ पे देखिए माइनस सात है और माइनस तीन जोड़ेंगे तो माइनस दस आएगा, जो कि आपको प्लस में दस लाना है, ये भी जवाब नहीं होगा। लेकिन ये बी वाला ऑप्शन देखिए, सात तीन जोड़ेंगे तो दस होगा, देखिए आपका दस आ गया, और सात में से तीन घटाएंगे तो चार भी आ जाएगा, तो इसका सही जवाब क्या होगा, बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। देखिए कितना अच्छा ट्रिक है, आपको इसको लगाने की भी जरूरत नहीं पड़ा, आप ट्रिक से तुरंत इस सवाल को हल कर सकते थे, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए तीसरा नंबर का सवाल है, इसको भी आपको ट्रिक से बताते हैं, जितने भी बहुविकल्पी आपको ट्रिक से बताते हैं। देखिए कैसे ट्रिक से लगेगा। बिंदु पाँच कमा नौ की वाई अक्ष से दूरी पूछ रहा है। तो देखिए जब निर्देश निर्देश निर्देशांक दिया रहता है तो पहले यक्स का मान होता है फिर वाई का मान होता है। यहाँ पे एक चीज़ ध्यान दीजिएगा, जब वाई अक्ष से दूरी पूछता है तो उस समय यक्स का मान बताइएगा। तो यहाँ पे देखिए वाई अक्ष से दूरी पूछता है तो यक्स का मान कितना है, पाँच है ना, तो इसका सही जवाब क्या होगा, पाँच मात्रक हो जाएगा। देखिए आपको हल करने की भी जरूरत नहीं पड़ा, तुरंत आंसर निकाल लिए, ठीक है। तो इस प्रकार से इसको हल करना था। अगला सवाल देखिए चौथा नंबर का, यदि एक समद्विबाहु समकोण त्रिभुज की एक भुजा पाँच कड़ी में दो सेंटीमीटर है तो इसके कर्ण की लंबाई बताइए। देखिए इस सवाल को कैसे लगाएंगे, इसको पहले डिटेल में बता देते हैं, फिर ट्रिक देखिएगा कितना सिंपल तरीका से ये लगेगा। ये देखिए आपको क्या है, समकोण समद्विबाहु का है। समद्विबाहु का मतलब होता है जिसकी दो भुजाएं बराबर है, तो मान लीजिए ये भुजा ये भुजा आपका बराबर है और ये क्या है आपका कर्ण, ये क्या है कर्ण है, ज्ञात करना है। तो यहाँ पे देखिए आपकी एक भुजा दिया है पाँच कड़ी में दो, तो मान लेते हैं कि पाँच कड़ी में दो ये है, तो दोनों भुजा जैसे ये भुजा और ये भुजा दोनों बराबर है, तो पाँच कड़ी में दो ये है तो पाँच कड़ी में दो ये भी हो जाएगा। अब कर्ण पूछा है तो पाइथागोरस प्रमेय आप सभी को पता होगा, कर्ण के स्क्वायर जो होता है आपका होता है कि आधार का स्क्वायर, यानी कि पाँच कड़ी में दो का स्क्वायर हो जाएगा और प्लस ये क्या हो जाएगा पाँच कड़ी में दो का स्क्वायर, ठीक है। देखिए ये स्क्वायर हो गया, ठीक है। देखिए आपको फार्मूला पाइथागोरस प्रमेय का देखिए नहीं पता है तो एक बार लिख देते हैं। देखिए कर्ण का स्क्वायर बराबर होता है आधार का स्क्वायर प्लस लंब का स्क्वायर होता है। ये फार्मूला होता है ना, आप सभी को पता होगा ये फार्मूला, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे पाँच का स्क्वायर करेंगे तो पच्चीस और दो का कर दो का स्क्वायर करेंगे दो तो पच्चीस दुना के पचास हो जाएगा, कितना हो जाएगा ये पचास होगा। तो इसका भी कितना होगा पचास, पच्चीस और दुना के पचास हो जाएगा, ये भी पचास होगा, तो पचास पचास सौ हो जाएगा, यानी कि कर्ण का स्क्वायर। अब कर्ण का स्क्वायर देखिए यहाँ पे है ना, तो वर्ग हटाने के लिए हमेशा दोनों पक्षों का कर्ण लिया जाता है। तो जब कर्ण देखिए कर्ण का स्क्वायर है तो इसका वर्गमूल कितना होगा, सिर्फ कर्ण बाहर निकल जाएगा और दस सौ का वर्गमूल दस हो जाएगा, सौ का वर्गमूल कितना होगा दस। अब देखिए ऑप्शन में दस कहाँ पे दिया है, तो ऑप्शन चलिए देखते हैं। देखिए यहाँ पे आपका ए वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। अब देखिए ट्रिक क्या था इसका, ट्रिक बस यही था आपका कि जब समद्विबाहु समकोण त्रिभुज देता है, ट्रिक देखिए कितना सिंपल है, ट्रिक यही बस इसका रहता है कि जब समद्विबाहु समकोण त्रिभुज रहता है, एक भुजा दिया और कर्ण पूछे, यहाँ पे ध्यान दीजिए कर्ण पूछता है तो इसका वर्ग यानी पाँच करड़ी में दो का स्क्वायर और प्लस पाँच करड़ी में दो का स्क्वायर करके बस जोड़ दिया जाता है बस, ठीक है, यही करना रहता है। और इसको हल कर लेंगे तुरंत आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो जैसे बताएं इसी तरह आपको हल करना रहेगा, आप हल कर लीजिएगा। यहाँ पे जैसे हल करेंगे तो सौ आएगा, इसका वर्गमूल निकाल देंगे तो दस आ जाएगा, ठीक है। तो इस तरह ट्रिक भी लगा सकते हैं, आपको विस्तार से बताएं, विस्तार से समझिए और ट्रिक से भी इस सवाल को ऐसे हल कीजिएगा। अगला सवाल देखिए पाँचवा नंबर का। देखिए पाँचवा नंबर का सवाल कैसे लगाएंगे, यहाँ पे दिया है साइन स्क्वायर अट्ठारह अंश माइनस कास स्क्वायर बहत्तर अंश का मान होगा, यानी कितना होगा। ये ट्रिक देखिए एकदम सिंपल ट्रिक है, इसको आपको हल करने की भी जरूरत नहीं है। यहाँ पे देखिए आपको हल करके भी बताएंगे, लेकिन पहले ट्रिक देख लीजिए। जब साइन स्क्वायर अट्ठारह अंश माइनस कास स्क्वायर बहत्तर अंश रहे, जब यहाँ पे माइनस रहेगा तो इसका मान हमेशा कितना होगा, जीरो होगा। कितना होगा, जीरो अंश होगा, मतलब जीरो मान होगा, अंश में नहीं होगा, जीरो मान होगा। यहाँ पे देखिए जीरो कौन सा है, बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा बिना हल किए। अब देखिए इसको हल करना रहेगा तो कैसे आप हल करेंगे, ठीक है। यहाँ पे देखिए कि साइन स्क्वायर अट्ठारह अंश माइनस कास स्क्वायर बहत्तर अंश है, इसको हल करेंगे तो देखिए इन दोनों में से किसी एक को चेंज कर लीजिएगा। तो यहाँ पर क्या करते हैं, साइन स्क्वायर नब्बे, ये बताइए कि नब्बे में से कितना घटाएंगे तो अट्ठारह आएगा, तो आप बताएंगे बहत्तर अंश। कितना घटाएंगे, नब्बे में से बहत्तर घटाएंगे तो अट्ठारह आ जाएगा ना, माइनस कास स्क्वायर बहत्तर अंश, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स थोड़ा सा शोर हो रहा होगा इसलिए कि यहाँ पे रो, रोड के बगल में हम वीडियो बना रहे हैं, साधन जा रहा होगा जिसके इसमें आवाज़ आ रहा होगा, थोड़ा सा मैनेज कर लीजिएगा आप लोग, ठीक है। देखिए साइन नब्बे माइनस थीटा का लिख सकते हैं, कास थीटा, तो कास स्क्वायर, तो कास स्क्वायर थीटा की जगह बहत्तर, तो बहत्तर अंश कर लीजिए, माइनस कास स्क्वायर बहत्तर अंश। देखिए कास स्क्वायर कास स्क्वायर बराबर है, घटाएंगे तो कितना कट जाएगा, ये जीरो आ जाएगा। तो आपको इतना सवाल हल करने की भी जरूरत नहीं था। जो ट्रिक बताए हैं कि यहाँ पे अंश आपका अलग अलग हो, यानी कि इसको 18 अंश और बहत्तर अंश को जोड़ेंगे यदि 90 अंश आ रहा है, ठीक है, अट्ठारह अंश बहत्तर अंश को जोड़ने के बाद नब्बे अंश आ रहा है और बीच में यदि माइनस का चिन्ह हो तो हमेशा उसका मान जीरो होगा। यदि सवाल में यदि यहाँ पे प्लस कर देगा, प्लस कर देगा, ठीक है, जैसे ये सवाल इस तरह कर दे आपसे बोर्ड के एग्जाम में चेंज कर दे, अट्ठारह अंश कर दे, यहाँ प्लस दे दे, कास स्क्वायर बहत्तर अंश कर दे, ठीक है, बहत्तर अंश कर दे और यहाँ पे प्लस रहे तो आपको इसको हल करने की जरूरत नहीं है, बस ये अट्ठारह अंश और बहत्तर अंश जोड़ दीजिए। यदि नब्बे अंश आ रहा है तो इसका मान तुरंत एक लगाइएगा आंसर, ठीक है, यदि माइनस तो जीरो लगाइएगा, प्लस है तो एक लगाइएगा। देखिए कितना अच्छा ट्रिक है, आपको हल करने की भी जरूरत नहीं है, ट्रिक से सवाल कितना सिंपल तरीके से हल किए हैं, ठीक है। अगला सवाल देखिए छठवां नंबर का, किसी धनात्मक सम पूर्णांक पी के लिए प्रत्येक धनात्मक विषम पूर्णांक का रूप होगा। आपको बताना है कि धनात्मक विषम पूर्णांक का मान कितना होगा, ठीक है, आपको ये बताना है। देखिए यहाँ पे, यहाँ पे एक शब्द ध्यान दीजिएगा, ये सम पूर्णांक है, धनात्मक सम पूर्णांक है, तो सम संख्या लिखेंगे। देखिए कैसे लिखेंगे, दो चार छः आठ डॉट डॉट इस तरह लिखेंगे। यदि हम दो सम संख्या पहले संख्या में पी मान, जैसे यहाँ पे दिया ना कि पूर्णांक पी है, अभी विषम संख्या में लेना है तो यदि सम संख्या जैसे दो है तो इसमें यदि आप एक जोड़ देंगे तो तीन होगा, दो में एक जोड़ेंगे तीन, चार में एक जोड़ेंगे पाँच, छः में एक जोड़ेंगे सात, तो विषम संख्या आ रहा है। इसका मतलब हुआ कि सम पी में यदि आप एक जोड़ेंगे तो आपको विषम आ जाएगा, तो पी प्लस वन होगा। इसका सही जवाब क्या होगा, बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। यदि सम संख्या में यदि आप एक जोड़ते हैं तो क्या मिलता है आपका, विषम संख्या मिलने लगता है। तो देखिए यहाँ पे सम संख्या यदि पी है, देखिए यहाँ सम संख्या यदि पी है तो पी में यदि आप एक जोड़ेंगे तो विषम पूर्णांक मिलने लगेगा। तो आपसे विषम पूर्णांक पूछा है तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। अगले नंबर के सवाल को देखते हैं, सातवां नंबर का सवाल देखिए, यदि संख्याओं सात आठ यक्स ग्यारह चौदह का माध्य यक्स है तो यक्स का मान पूछ रहा है कि यक्स का मान कितना होगा। तो यहाँ पर देखिए माध्य दिया है, ठीक है, क्या दिया है आपका माध्य। तो माध्य मतलब क्या होता है आपका कि सभी पदों के योग बटे के पदों की संख्या। तो यहाँ पे देखिए माध्य वाला फार्मूला पहले लिखते हैं, माध्य बराबर सभी पदों का योग, सभी पदों का योग अपान पदों की संख्या, पदों की संख्या, यह फार्मूला होता है। माध्य कितना दिया आपका, माध्य यक्स दिया तो यहाँ पे यक्स रख लीजिए। सभी पदों के योग मतलब सात प्लस आठ प्लस यक्स प्लस ग्यारह प्लस चौदह, इस तरह कर लिए बटा के पदों की संख्या के लीजिए एक दो तीन चार पाँच, कितने हैं, पाँच है तो पाँच कर लीजिए। अब देखिए यक्स सभी को जोड़ लीजिए, देखिए सात में आठ जोड़ेंगे पंद्रह, पंद्रह में देखिए पंद्रह हो गया, पंद्रह में चार एक पाँच और एक एक मतलब चौदह में ग्यारह जोड़ लीजिए कितना हो जाएगा, पच्चीस होगा। देखिए कितना हो जाएगा, चालीस हो जाएगा। तो ये होगा चालीस प्लस एक्स बटा के पाँच हो जाएगा, ठीक है। तिरिया गुणा कर लीजिए, पाँच के एक्स में करेंगे पाँच एक्स बराबर चालीस प्लस एक्स, एक्स को पक्षांतर कर लीजिए, पाँच एक्स माइनस एक्स बराबर चालीस। तो देखिए घटेगा तो कितना हो जाएगा, चार एक्स बराबर चालीस बटा एक्स बराबर पक्षांतर कर लीजिए, ठीक है। ये कितना हो जाएगा, चालीस बटा के चार हो जाएगा, कटाएंगे कितना हो जाएगा, दस हो जाएगा। तो यक्स का मान कितना होगा, दस, यक्स का मान दस होगा। तो यहाँ पे चलिए देखते हैं दस दिया है कि नहीं दिया है। तो देखिए ऑप्शन में दस है, तो ये बी वाला ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, ठीक है। इस प्रकार से सवाल को लगाना था। अगला सवाल देखिए आठ नंबर का, देखिए बहुत ज़्यादा सिंपल है। यदि द्विघात समीकरण A x square plus B x plus C बराबर जीरो के मूल समान है, यहाँ पे देखिए क्या है आपका, मूल समान है तो सी का मान आपको बताना है। देखिए जब मूल समान होता है तो उस समय आपको क्या होता है, B square minus four A C बराबर जीरो, ठीक है। और देखिए यहाँ पे बी के जगह बी सही है, मतलब ये द्विघात समीकरण है, यानी B square minus four A C होता है, ये फार्मूला ही है। अब यहाँ से सी का मान ज्ञात करना है तो क्या करते हैं कि इसको पक्षांतर कर लेते हैं, तो B square four A C इधर जाएगा तो फोर ए सी हो जाएगा। आपसे पूछा क्या सी का मान, तो आप क्या करें बी स्क्वायर, यहाँ सी का मान पूछा तो चार ए को पक्षांतर कर लीजिए, चार ए यहाँ पे आ जाएगा तो सी बराबर, सी का मान कितना आया B square minus B square बटा के फोर ए। यहाँ पे देखिए बी स्क्वायर बटा के फोर ए यहीं पे, तो डी वाला ऑप्शन आपके क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, ठीक है। इस प्रकार से इस सवाल को लगाना था। अगला सवाल देखिए आपका क्या है, नौ नंबर का, देखिए ध्यान दीजिएगा, बहुत सिंपल तरीका से ये भी सवाल आपका लगेगा। देखिए क्या नौ नंबर का, दिए गए चित्र में यदि ए डी बराबर यक्स प्लस तीन सेंटीमीटर, डी बी बराबर तीन एक्स प्लस उन्नीस सेंटीमीटर, ए ई बराबर यक्स सेंटीमीटर, ई सी बराबर तीन एक्स प्लस चार सेंटीमीटर और डी ई समांतर बी सी, तो यक्स का मान पूछ रहा है। देखिए त्रिभुज ए बी सी दिया है और डी ई जो है ये वाला भुजा जो इस भुजा के जब समांतर रहता है तो थेल्स के प्रमेय के अनुसार इसके भुजाओं का अनुपात क्या होता है, बराबर होता है। इसका मतलब क्या होगा कि ए डी बटा के, देखिए ये ए डी बटा के क्या हो जाएगा, डी बी, ठीक है। इस भुजा बटा ये भुजा बराबर, इसी तरह ये भुजा ए ई बटा के क्या हो जाएगा, ई सी हो जाएगा, ई सी हो गया। अब यहाँ बस क्या करते हैं, मान रख लेते हैं। ए डी का मान है कि यक्स प्लस तीन बटा के और यहाँ पे कितना है तीन एक्स प्लस उन्नीस, ठीक है। देखिए ये मान रख लीजिए और यहाँ पे ये कर लीजिए बराबर, यहाँ से क्या है यक्स है तो यक्स कर लीजिए और बटा के क्या है तीन एक्स प्लस चार। अब तिरिया गुणा कर लीजिए, क्या करेंगे तिरिया गुणा कर लेंगे। जब तिरिया गुणा करेंगे देखिए इसका इसमें होगा यानी यक्स प्लस तीन का गुणा होगा किसमें, तीन एक्स प्लस चार में, ठीक है। और बराबर इसका इसमें करेंगे, यानी यक्स गुणे कितना है तीन एक्स प्लस उन्नीस में, ठीक। यानी देखिए इसका इसमें गुणा किया, इसका इसमें, अब गुणा कर लीजिए, चलिए गुणा कर लेते हैं। यक्स का करेंगे तो कितना आ जाएगा तीन यक्स स्क्वायर, देखिए इसका इसमें करेंगे तीन यक्स स्क्वायर प्लस यक्स का चार यक्स में करेंगे तो चार यक्स, ठीक है। अब तीन का कर लीजिए, प्लस तितली के नौ यक्स प्लस तीन का चार में कर तीन चौको बारह बराबर, अब इसका तीन एक्स स्क्वायर प्लस उन्नीस का एक्स में करेंगे उन्नीस यक्स हो जाएगा, ठीक है। इतना हुआ, देख लीजिए एक बार आप ध्यान से देखिए। अब देखिए जब तीन एक्स स्क्वायर इधर भी है, तीन एक्स स्क्वायर इधर भी है, तो दोनों पक्षों से एक कट जाएगा आपका, कट गया ना। तीन एक्स पक्षांतर करेंगे तो माइनस बदल जाता है चिन्ह, कट जाएगा। तीन एक्स स्क्वायर से तीन एक्स स्क्वायर कट जाएगा। ये देखिए जोड़ लीजिए नौ चार नौ चार तेरह, देखिए कितना होगा तेरह एक्स और प्लस बारह बराबर उन्नीस एक्स। अब तेरह एक्स को पक्षांतर कर लीजिए तो बारह बराबर उन्नीस यक्स माइनस तेरह यक्स, बारह घटा लीजिए उन्नीस में से तेरह तो कितना होगा छः एक्स। अब पक्षांतर कर लीजिए बारह बटा के छः एक्स, देखिए छः दूना के बारह दो बार में तो दो आ गया। यक्स का मान कितना आया आपका देख लीजिए, यक्स का मान आया आपका दो। तो ऑप्शन में चलिए यक्स का मान देखते हैं कहाँ पे दो दिया, तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। तो इस प्रकार से इस सवाल को थोड़ा सा लगाना था, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए दस नंबर का, एक से दस तक की धनात्मक सम संख्याओं का समांतर माध्य कहा है, यानी एक और दस तक आपको क्या लिखना है समान, ये ध्यान दीजिएगा सम संख्या लिखना है। तो देखिए दो होगा, चार होगा, छः होगा, आठ होगा और दस होगा, यही होगा ना सम संख्या। तो देखिए अभी समांतर माध्य का आपको फार्मूला बताएं कि समांतर माध्य बराबर क्या होता है, समांतर माध्य सभी पदों का योग, यानी दो प्लस चार प्लस छः प्लस आठ प्लस दस और पदों की संख्या कितने पद हैं एक दो तीन चार पाँच, पाँच है तो पाँच कर लीजिए। अब सबको जोड़ लीजिए, देखिए दो और चार छः, छः छः बारह, बारह आठ बीस और कितना हो जाएगा दस तीस बटा के पाँच, भाग दो पाँच के पाँच का तीस, कितना आया माध्य छः आया। तो इसका सही जवाब क्या होगा छः होगा। तो इसका सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। अगला नंबर के देखिए, देखिए यहाँ पे डी वाला, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। ग्यारह नंबर क्या है आपका कि संख्या है एक सौ छप्पन का अभाज्य गुणनखंड होगा, यानी एक सौ छप्पन का अभाज्य गुणनखंड क्या होगा। देखिए अभाज्य गुणनखंड कैसे करेंगे इसका, एक सौ छप्पन दिया है तो एक सौ छप्पन का अभाज्य गुणनखंड कीजिए, पहले दो से कटेगा, दो सात चौदह, ठीक है, दो आठ सोलह, फिर दो से दो तिहाई छः, दो नवा अट्ठारह, फिर तीन से कटेगा, तीन के तीन, तितली के नौ, फिर तेरह से कट जाएगा। तो देखिए इसको लिखेंगे कैसे, लिखेंगे इस प्रकार से लिखा जाता है ना, दो गुणे दो गुणे तीन गुणे तेरह। आपका आंसर इस रूप में तो दिया नहीं है, इसका मतलब दो कितने बार, दो बार, तो दो पे दो घात हो जाएगा गुणे तीन गुणे तेरह। अब ये आंसर मिलाइए, दो पे दो घात गुणे तीन गुणे तेरह कहाँ पे लिखा है, देखिए दो पे दो घात तीन गुणे तेरह, तो इसका सही जवाब क्या होगा, बी वाला ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए अगला नंबर का आपका सवाल क्या है, यदि एक वर्गीकृत आंकड़े आंकड़े का माध्य और बहुलक क्रमशः चौबीस और बारह है तो इसका माध्यक होगा। इसका माध्यक आपको बताना है कि माध्यक क्या होगा। बहुत सिंपल तरीका से इसे भी लग, लगाया जाता है, बस फार्मूला आपको पता होना चाहिए इसका, तभी लग पाएगा। देखिए यहाँ पे बहुलक बराबर आपका फार्मूला होता है, बहुलक बराबर तीन गुणे माध्यक, तीन गुणे माध्यक माइनस दो गुणे माध्य, यह फार्मूला होता है। बस अब मान रख लीजिए। यहाँ देखिए आपका माध्य, पहले माध्य दिया तो माध्य का मान कितना दिया है, चौबीस ना, माध्य का मान चौबीस दिया है, और बहुलक यहाँ पे लिखा था बहुलक कितना दिया है, बारह दिया है, तो बहुलक के जगह पे बारह रख लीजिए। तीन गुणे माध्यक पूछ रहा है तो माध्यक को इसी प्रकार रहने दीजिए, माध्यक माइनस दो गुणे माध्य कितना दिया, माध्य चौबीस दिया है तो चौबीस लिख लीजिए। ठीक है, जो पहले लिखा रहता है वो पहले मान होता है, जो बाद में लिखा रहता है बाद वाला मान होता है। इस चीज़ को बस आप ध्यान दीजिएगा। देखिए यहाँ बारह हो जाएगा, तीन गुणे माध्यक माइनस, अब देखिए दो चौको आठ, दो दुना के चार, अब पक्षांतर कर लीजिए तो बारह या माइनस इधर आया तो इधर आके प्लस हो जाएगा, अड़तालीस हो जाएगा, तीन गुणे माध्यक। ठीक, अब जोड़ लीजिए साठ हो जाएगा। ठीक है, और देखिए गुणा में पक्षांतर करेंगे तो इसके बटा में आ जाएगा तो ये माध्यक हो जाएगा। कितने बार में कटेगा, बीस बार में, तो बीस बराबर क्या हो जाएगा आपका माध्यक कितना होगा, बीस, माध्यक आपका बीस हुआ। ठीक है, तो इस प्रकार से इस सवाल को लगाना था। ठीक है, तो यहाँ पे इसका देखिए बीस कहाँ पे दिया है, तो बीस ये दिया, तो इसका सही जवाब क्या होगा, बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला तेरह नंबर का सवाल देखिए, देखिए यहाँ पे ध्यान दीजिएगा तेरह नंबर का, यदि रैखिक समीकरण युग्म दो एक्स प्लस तीन वाई बराबर पाँच, चार एक्स के वाई बराबर दस के अपरिमित रूप से अनेक हल है। देखिए ये क्या है, आपके अनेक हल है, तो के का मान पूछ रहा है, के का मान क्या होगा। अब यहाँ पे देखिए जब दो रैखिक समीकरण देता है और उसका अनेक हल देता है तो इसमें जो होता है कि इसके गुणांक जैसे एक्स और वाई के गुणांकों का अनुपात क्या होता है, बराबर होता है। जैसे देखिए A one upon A two बराबर होगा, B one upon B two बराबर होगा, C one upon C two होता है। ठीक है, अब देखिए ये ए वन का मान पहले होता है, ये बी वन का होता है, ये सी वन का होता है, इसी तरह ये ए टू का होगा, ये बी टू का होगा, ये सी टू का क्रम से होता है। ठीक है, ए वन का मान कितना है, दो है, ए टू का मान कितना है, चार है, बराबर बी वन का मान तीन है और बी टू का मान कितना है, के है, बराबर सी वन का मान पाँच है और सी टू का मान कितना है, दस है। अब इसी को बस आपको हल करना है।
देखिए कैसे हल होगा। देखिए दो एक दो, दो दूना के चार, यानी एक बटा के दो बराबर तीन बटा के के लेके चलिएगा, एक छोड़ दीजिएगा, ठीक है। आपको सिर्फ के का मान, के के गुणा एक में करेंगे के हो जाएगा, दो के गुणा तीन में करेंगे दो तीन छः हो जाएगा। यहाँ पे कितना हो, के बराबर छः हो गया। देखिए कितना सिंपल तरीका से लगा है। तो देखिए यहाँ पे इसका सही जवाब क्या होगा, डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। जैसे ये बताएं इसी प्रकार से आप बोर्ड के एग्जाम में लगाइएगा, ठीक है। एक भी प्रश्न आप मत छोड़िए, आप सभी प्रश्नों को ध्यान से देख के इन प्रश्नों को हल करके बोर्ड के एग्जाम में जरूर जाइएगा, आपको मैक्सिमम सवाल देखने के लिए मिलेगा, ठीक है। अगला सवाल देखिए चौदह नंबर का, A B C B D E दो समबाहु त्रिभुज इस प्रकार है कि, यहाँ पे ध्यान दीजिए कौन सा त्रिभुज है, समबाहु, ठीक है। डी भुजा बी सी का मध्य बिंदु, ये देखिए मध्य बिंदु है, त्रिभुज ए बी सी और बी डी ई के क्षेत्रफलों का अनुपात पूछ रहा है आपसे कि इसके क्षेत्रफलों का अनुपात क्या होगा, ठीक है। अब देखिए सिंपल तरीका से कैसे लगाएंगे आप। आप पहले एक त्रिभुज ए बी सी बनाइए, ये हो गया आपका ए बी सी त्रिभुज हुआ ए बी सी। डी भुजा बी सी का मध्य बिंदु है, किसका मध्य बिंदु है, बी सी का। इसका मध्य बिंदु क्या दिया है आपका, यहाँ पे ध्यान दीजिए। देखिए इस त्रिभुज को ऐसे ना बना के ऐसे बना, इसलिए कि ये दिया है बी सी का मध्य बिंदु। देखिए यहाँ पे नाम ले लीजिए इसको इस प्रकार से, ठीक है। अब देखिए इस प्रकार से लीजिए कि बी सी एक साइड होना चाहिए। चलिए यहाँ पे ले लेते हैं हम ए बी सी ले लेते हैं, ठीक है, यहाँ पे। और बी सी का मध्य बिंदु क्या दिया, डी, तो यहाँ पे डी हो गया। और इधर आप देखिए यहाँ पे डी ई दिया है ना, तो डी ई यहाँ पे ले लीजिए, इन दोनों का आपस में मिला लीजिए। यह मध्य बिंदु है। मध्य बिंदु का मतलब क्या हुआ कि जैसे ये जितना इसका दूरी होगा इसको दो बड़ा भाग में बांट देगा। इसमें पूछ रहा क्षेत्रफलों का अनुपात क्या होगा। देखिए क्षेत्रफलों का जो अनुपात होता है भुजाओं के वर्ग का अनुपात के बराबर होता है। जैसे यहाँ से हम यहाँ तक मान लेते हैं कि इसका एक हो, पूरा ये दूरी एक मान लेते हैं, एक होगा तो ये क्या हो जाएगा, इसका ये आधा होगा यानी एक बटा के दो होगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे जब क्षेत्रफल का अनुपात यानी ए बी सी जो होगा, त्रिभुज ए त्रिभुज ए बी सी और त्रिभुज बी डी ई का क्षेत्रफल, क्षेत्रफल का क्षेत्रफल, इसके जो भुजाओं का अनुपात, ये जो भुजा देता है उसके भुजाओं का वर्ग होता है। त्रिभुज ए बी सी पहले लिया गया है यानी कि बी सी का वर्ग हो जाएगा अपान सी डी का वर्ग होगा। बी सी कितना है, बी सी आपका देखिए एक है तो एक का वर्ग हो जाएगा, सी डी कितना एक बटा के दो है तो एक बटा के दो का वर्ग हो जाएगा, ठीक है। वर्ग कर लीजिए। अब यहाँ पे ध्यान दीजिए, एक का स्क्वायर करेंगे एक, यहाँ पे करेंगे एक का स्क्वायर एक और दो का स्क्वायर दो दूना का चार हो जाएगा। जब ये बटा के बटा रहता तो पलट जाता तो एक गुणा कितना हो जाएगा, चार ऊपर चला जाएगा, एक नीचे आ जाएगा। अब इसका गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा, चार के एक में करेंगे चार और बटा के एक हो जाएगा, अनुपात में लिखेंगे चार अनुपात एक होगा। इस प्रकार से इस सवाल को लगाना था। तो चार अनुपात एक देखिए कहाँ पे दिया है, तो इसका सही जवाब क्या होगा, सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। अब चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए अगला नंबर का सवाल क्या है, पंद्रह नंबर का, ध्यान दीजिएगा पंद्रह नंबर का।
देखिए कास ए बराबर दिया सात बटा के पच्चीस, तो टेन ए प्लस काट ए का मान ज्ञात करना है। यहाँ पे एक चीज़ ध्यान दीजिए, कास ए बराबर फार्मूला क्या होता है, तो कास ए बराबर फार्मूला होता है आपका आधार अपान क्या होता है, कर्ण होता है, आधार अपान कर्ण होता है। देखिए यह कि मान कितना दिया, सात बटा के पच्चीस दिया है, कितना दिया है, सात बटा के पच्चीस। आधार कितना है, सात, और कर्ण कितना है, पाँच। तो आपको क्या करना पड़ेगा, एक भुजा ज्ञात करना पड़ेगा। देखिए एक रेशियो बताते हैं, आप इसे याद रखिएगा। यदि सात पच्चीस, सात चौबीस और पच्चीस ये रेशियो होता है, इसमें याद रखिएगा। ये आपका आधार है तो ये लंब हो जाएगा और ये हमेशा कर्ण रहता है। इस रेशियो को याद रखिएगा, आप सिंपल तरीके से सवालों को लगा सकते हैं, ठीक है। देखिए इसको आप हल करेंगे, यदि पाइथागोरस प्रमेय से हल करके आपको बता देते हैं, चलिए पूरा इसको डिटेल में बता देते हैं। यहाँ पाइथागोरस प्रमेय से क्या होगा, कर्ण का स्क्वायर बराबर होता है आधार का स्क्वायर प्लस लंब का स्क्वायर, ठीक है। यहाँ कर्ण कितना दिया, पच्चीस है, तो पच्चीस का स्क्वायर कर लीजिए। आधार कितना है, आधार देखेंगे तो सात का स्क्वायर, यहाँ पर लंब का स्क्वायर ज्ञात करते हैं, ठीक है। पच्चीस का स्क्वायर करेंगे छः सौ पच्चीस होगा और सात के स्क्वायर सात सत्ते उनचास होगा, प्लस लंब का स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। छः सौ पच्चीस उनचास को पचानवे माइनस उनचास हो जाएगा और बराबर क्या हो जाएगा, लंब का स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। अब छः सौ पच्चीस में से उनचास घटाइए तो कितना हो जाएगा, देखिए घटा पाँच सौ छिहत्तर हो जाएगा। घटा के देख लीजिए, पंद्रह में से नौ गया छः और ग्यारह में से चार गया सात, यहाँ पाँच बचेगा, लंब का स्क्वायर। अब देखिए यहाँ से आपको स्क्वायर हटाना है तो क्या करेंगे, दोनों पक्षों का वर्गमूल ले लेंगे, दोनों पक्षों का वर्गमूल निकालिए। पाँच सौ छिहत्तर का वर्गमूल कितना होता है, चौबीस होता है। देखिए आगे के नहीं उतना है, तो आप यहाँ पे जो रेशियो बताएं बस इसको याद रखिएगा। बहुविकल्पी प्रश्न जब भी ऐसा सवाल पूछेगा तो आप इसी तरह लगा लीजिएगा, ठीक है। देखिए यहाँ पे टेन ए प्लस काट ए का मान पूछा है तो टेन ए का पहले मान ज्ञात की लीजिए, कर लीजिए। तो टेन ए बराबर क्या होता है, लंब बटा के आधार होता है, तो लंब बटा के आधार। अब यहाँ पे देखिए लंब कितना है आपका, तो लंब है आपका चौबीस, आधार कितना है सात है, तो सात ले लीजिए। देखिए आधार सात लिखा है ना, सात हो जाएगा। काट ए बराबर क्या हो जाएगा, इसका उल्टा आधार बटा के क्या होता है, आधार बटा के लंब होता है, तो आधार बटा के लंब कर लीजिए। आधार सात है और लंब कितना है चौबीस कर लीजिए। अब देखिए इन दोनों का योग पूछा है तो इन दोनों का योग कितना होगा, टेन ए और प्लस काट ए, ठीक है। अब यहाँ पर टेन ए का मान कितना है चौबीस बटा के सात और प्लस इसका मान कितना है सात बटा के चौबीस है। अब इसको हल कीजिए, हल कैसे करेंगे, तिरिया गुणा चौबीस का चौबीस में गुणा करेंगे पाँच सौ छिहत्तर होगा, कितना होगा पाँच सौ छिहत्तर प्लस सात के सात में करेंगे सात सात उनचास, अब पाँच सात के इसमें करेंगे चौबीस में, तो देखिए सात चौको अट्ठाईस, सात दूना के चौदह, पंद्रह सोलह, एक सौ अड़सठ। अब पाँच सौ छिहत्तर में उनचास जोड़ लीजिए तो छः सौ पच्चीस हो जाएगा।
कितना होगा, छः सौ पच्चीस अपान एक सौ अड़सठ। कितना आया, तो छः सौ पच्चीस बटा के एक सौ अड़सठ आया। तब आंसर देखते हैं कि छः सौ पच्चीस बटा के एक सौ अड़सठ दिया कहाँ पे है, तो छः सौ पच्चीस बटा के एक सौ अड़सठ, तो इसका सही जवाब डी वाला ऑप्शन क्या होगा आपका, सही हो जाएगा। ठीक है, इस प्रकार से इस सवाल को आपको लगाना था। अगला देखिए सोलह नंबर का सवाल क्या है आपका, एकदम सिंपल तरीका से इसे भी बताएंगे। यदि दो वृत्तों की त्रिज्याएं क्रमशः चार सेंटीमीटर, मान लीजिए ये आर वन मान लीजिए और इसे are to मान लीजिए, तीन सेंटीमीटर है, इन वृत्तों के क्षेत्रफलों का योग जो है बराबर क्षेत्रफल वाले वृत्त की त्रिज्या ज्ञात कीजिए। देखिए इस सवाल को आप कैसे लगाएंगे, ध्यान दीजिएगा। यहाँ पे कह रहा है कि देखिए वृत्त का क्षेत्रफल का फार्मूला क्या होता है, वृत्त का क्षेत्रफल का फार्मूला होता है पाई आर स्क्वायर. यहाँ पे दो वृत्त दिया है, इन वृत्तों का योग पहले करिए। यहाँ पे प्रश्नानुसार देखिए क्या करेंगे, प्रश्नानुसार, जब प्रश्नानुसार करेंगे तो दो वृत्त, दो वृत्तों को पहले क्षेत्रफलों का योग कर लीजिए। देखिए पाई आर वन का square plus pi R two का स्क्वायर बराबर हो जाएगा, बराबर क्षेत्रफल वाले यानी कि पाई आर स्क्वायर के बराबर है। अब यहाँ पे बस मान रख लीजिए, देखिए दोनों में पाई कामन है तो पाई कामन ले लीजिए, तो यहाँ से बचेगा आर वन का स्क्वायर प्लस are to का स्क्वायर बराबर पाई आर स्क्वायर. देखिए पाई से पाई कट जाएगा, आर वन का मान कितना मान है चार, यानी चार का स्क्वायर, और are to का मान कितना है तीन है, तो यहाँ पे तीन रख लीजिए, तीन का स्क्वायर कर लीजिए, यहाँ आर स्क्वायर हो गया। देखिए चार का स्क्वायर सोलह, तीन का स्क्वायर नौ, आर स्क्वायर, देखिए जोड़ेंगे तो पच्चीस हो जाएगा। आर स्क्वायर, स्क्वायर हटाने के लिए क्या करेंगे, दोनों पक्षों का वर्गमूल ले लीजिए, दोनों पक्षों का वर्गमूल पच्चीस का वर्गमूल कितना होगा, तो आर बराबर कितना होगा आपका पाँच सेंटीमीटर। तो ऑप्शन देखिए पाँच सेंटीमीटर कहाँ पे दिया है, तो इसका सही जवाब क्या होगा, ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए आर बराबर कितना आया, पाँच आया है, तो आपका सही जवाब पाँच हो जाएगा। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए सत्रह नंबर का द्विघात समीकरण यक्स स्क्वायर माइनस तीन यक्स माइनस दस बराबर जीरो के मूल होंगे। इसके मूल बताना है ना कि इसके मूल क्या होंगे, तो देखिए यक्स स्क्वायर माइनस तीन यक्स माइनस दस बराबर जीरो। अब यहाँ पे इसका गुणनखंड कर लीजिए, तो गुणनखंड करने का तरीका पता है कि इसका यहाँ पे गुणा करेंगे तो दस हुआ। अब इसको दो ऐसे बराबर भाग में तोड़ना है कि जिसका गुणा करें तो कितना है दस, तो देखिए पाँच और दो ले लीजिए, पाँच दूना के दस, पाँच में से दो गया तीन, यानी कि यक्स स्क्वायर माइनस पाँच एक पाँच माइनस क्या करें, पाँच माइनस दो कर लीजिए, पाँच में से दो घटाएंगे तीन हो जाएगा, यहाँ पे यक्स से माइनस दस बराबर जीरो हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पे यक्स स्क्वायर माइनस देखिए पाँच के यक्स में करेंगे पाँच यक्स, जब कोष्टक के बाहर माइनस का चिन्ह अंदर का चिन्ह बदल दीजिए, प्लस दो यक्स माइनस दस बराबर जीरो। यहाँ पे यक्स कॉमन हो जाएगा तो यक्स माइनस पाँच बचेगा, यहाँ से प्लस दो कॉमन हो जाएगा तो यहाँ यक्स माइनस पाँच हो जाएगा और बराबर जीरो हो जाएगा। देखिए यक्स माइनस पाँच और यहाँ पे क्या हो जाएगा, यक्स प्लस दो और बराबर जीरो। अब इसको क्या करते हैं, यक्स माइनस पाँच बराबर एक जीरो दिखाएंगे तो यक्स बराबर कितना हो जाएगा, पाँच हो जाएगा, एक तो आंसर ये होगा, और यक्स प्लस दो बराबर जीरो तो यक्स बराबर क्या हो जाएगा, माइनस दो हो जाएगा। तो आपका आंसर क्या होगा, पाँच कामा माइनस दो होगा। तो चलिए ऑप्शन देखते हैं। देखिए पाँच कामा दो है तो ये वाला ऑप्शन तो हो नहीं सकता है। यहाँ पे देखिए आपका दिया है पाँच कामा माइनस दो, यही दिया है ना आपका। देखिए पाँच कामा माइनस दो आया है तो पाँच कामा माइनस दो ये वाला सही जवाब हो जाएगा इसका, ठीक है। इस सवाल को ऐसे लगाना था आपको। अगला नंबर का सवाल देखिए अट्ठारह नंबर का, यहाँ ध्यान दीजिए। यदि समतल मैदान पर एक मीनार की छाया की लंबाई उसकी ऊंचाई की कड़ी में तीन गुनी है तो सूर्य के उन्नयन कोण बताना है कि सूर्य का उन्नयन कोण कितना होगा। ये देखिए आपका क्या है, एक समकोण त्रिभुज बना लेंगे और ये मानेंगे कि छाया है, जब भी छाया होगा तो नीचे होगा ना, ये छाया है। एक समतल मैदान पर एक मीनार की जो छाया की जो लंबाई है उसकी ऊंचाई की कितनी गुनी है, कड़ी में तीन। इसकी ऊंचाई को मान लेते हैं यक्स है, तो ये जो छाया है ऊंचाई कितनी गुनी है, कड़ी में तीन गुनी, तो यक्स गुणे कड़ी में तीन हो जाएगा। अब यहाँ पे पूछ रहा है कि यहाँ पे इसका उन्नयन कोण कितने अंश का बनेगा, उन्नयन अंश। देखिए यहाँ लंब है और आधार पता है तो tan थीटा बराबर क्या होता है, tan थीटा बराबर होता है लंब बटा के आधार, लंब बटा के आधार होता है। लंब कितना है, tan थीटा बराबर रहने दीजिए, लंब है यक्स, आधार कितना है, यक्स कड़ी में तीन है। अब इसी को हल कर लीजिए, यक्स यक्स कट गया, tan थीटा बराबर एक बटा के रूट तीन। अब tan के रूप में बताइए कि कितने का मान होता है एक बटा के रूट तीन, तो आप सभी को पता है कि tan तीस अंश का मान कितना होता है, एक बटा कड़ी तीन, tan से tan हटेगा, थीटा बराबर हुआ तीस अंश। उन्नयन कोण कितना अंश आया आपका, तीस अंश। इसका सही जवाब क्या होगा, सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि आपका आंसर कितना आएगा, तीस अंश होगा, ठीक है। अगला नंबर देखिए उन्नीस नंबर का सवाल, ठीक है। देखिए उन्नीस नंबर का क्या है आपका कि 45 सेंटीमीटर ऊंचाई और 4 सेंटीमीटर व्यास वाले एक धात्विक ठोस बेलन को पिघलाकर बनाए गए 6 सेंटीमीटर व्यास के ठोस गोले की संख्या पूछ रहा है कि ठोस गोले की संख्या क्या होगा। जब भी संख्या पूछता है तो देखिए संख्या बराबर क्या होगा, देखिए ध्यान से आपको क्या करना है, पहले बेलन का आयतन निकालिएगा, बेलन, बेलन का आयतन, आयतन, बेलन का आयतन बटा के जो यहाँ पे क्या दिया आपका ठोस गोला दिया है तो गोले का आयतन, यहाँ पे सीधा सीधा हो जाए गोले का आयतन, आयतन। अब फार्मूला रखिए, बेलन का आयतन का फार्मूला क्या होता है, तो पाई आर स्क्वायर एच होता है। गोले का आयतन कितना होता है, दो बटा के तीन बटा के दो पाई आर का क्यू होता है, यही होता है। अब यहाँ पे देखिए पहले यहाँ पे त्रिज्या दिया है और व्यास दिया है, तो पहले हम क्या करते हैं इसे आर वन मान लेते हैं, इसे are to. तो बेलन का त्रिज्या तो आर वन क्या हो जाएगा, व्यास का आधा है चार बटा के दो का कर लीजिए, कितना हो जाएगा दो सेंटीमीटर।
ठीक है, देखिए यहाँ पे दो आया। अब आर टू ज्ञात कर लीजिए, आर टू कितना आया आपका, छः है ना, सेंटीमीटर दिया है व्यास, इसका आधा कर लीजिए, दो दो तीन छः तीन। अब यहाँ पे ध्यान दीजिए, यहाँ पे एक चीज़ ध्यान, फार्मूला में यहाँ पे क्या होता है, गोले का आयतन का होता है चार बटा के तीन होता है ना फ्रेंड्स। यहाँ पे थोड़ा सा संशोधन कर लीजिए, चार बटा के तीन होता है। देखिए पाई से पाई कट जाएगा। अब मान रख लीजिए, आर वन का मान कितना दिया है, दो, दो का स्क्वायर गुणे एच का मान कितना दिया है, एच का मान देखिए पैंतालीस दिया है तो पैंतालीस रख लीजिए, अपान यहाँ चार बटा के तीन है तो चार बटा के तीन कीजिए। Are to कितना दिया है, तीन पे कितना है, तीन घात ना, तीन पे तीन घात कर लीजिए। अब इसको हल कर लीजिए, देखिए दो का स्क्वायर चार, पैंतालीस बटा के चार बटा के तीन, ये तीन तीन नौ तीन सत्ताईस हो जाएगा। ठीक है, देखिए तीन से कटेगा नौ बार में, ये कितना हो जाएगा आपका, चलिए यहाँ लिख लेते हैं, चार गुणे पैंतालीस बटा के चार गुणे नौ बचेगा। देखिए चार से चार कटेगा, नौ पचे पैंतालीस, यानी कुल गोली की संख्या कितना आ जाएगा आपका, पाँच आएगा। गोली की संख्या कितना होगा आपका, पाँच। यहाँ पे देखिए ऑप्शन में पाँच कहाँ पे दिया है, जैसे सवाल हल किए, यदि बोर्ड के एग्जाम में कभी भी ऐसा सवाल पूछता है तो इसी तरह आप निकालिएगा। ठीक है, यहाँ पे पाँच आंसर देखते हैं कहाँ पे दिया है आपके, ये पाँच सही जवाब, इसका बी वाला ऑप्शन क्या होगा, सही होगा। ठीक है, अब आपके सामने ये लास्ट, आपके सामने बीसवां नंबर का देखिए क्वेश्चन क्या है और इसको कैसे हल करेंगे। यदि त्रिभुज ए बी सी एक समबाहु त्रिभुज है, यहाँ पे त्रिभुज का नाम याद रखिएगा, समबाहु त्रिभुज इस प्रकार है कि ए डी लंब है बी सी, तो ए डी स्क्वायर बराबर होगा। देखिए इस प्रकार के सवाल को आपको कैसे लगाना है। देखिए यहाँ पे क्या करेंगे, पहले समबाहु त्रिभुज बनाते हैं। देखिए समबाहु त्रिभुज, यह है आपका समबाहु त्रिभुज, ऐसे बनाएंगे, यह है आपका समबाहु त्रिभुज, इसका नाम दे देते हैं, देखिए ए बी सी। अब यहाँ पे देखिए ए डी लंब है बी सी पर, यानी ए डी यानी कि यहाँ से ये लंब डाल दीजिए डी पे। समबाहु त्रिभुज का मतलब क्या होता है कि इसकी सभी भुजाएं आपस में बराबर होती है। इसका मतलब ए बी बराबर क्या होता है, बी सी, और बी सी बराबर क्या होता है, सी डी होता है। जब यहाँ पे ये लंब डाल दिया गया है तो ये बी सी भुजा को दो बराबर भाग में बांट देंगे, यानी ये भुजा इस भुजा की क्या हो जाएगा, बराबर हो जाएगा। इसमें पूछ रहा है कि ए डी स्क्वायर, जब ये लंब डाला गया है तो नब्बे अंश का कोण हो जाएगा। यहाँ पे ए डी स्क्वायर पूछ रहा है तो आपको पता है पाइथागोरस प्रमेय, ये आपका लंब हो गया, ये वाला भुजा लंब हो जाएगा, ये कर्ण हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा आपका कर्ण हो जाएगा, ये आपका आधार हो जाएगा। तो अभी आपको पाइथागोरस प्रमेय बताए थे कि कर्ण का स्क्वायर बराबर होता है आधार का स्क्वायर प्लस लंब का स्क्वायर होता है, ये होता है। यहाँ पे कर्ण कितना है, ए बी है, तो ए बी का स्क्वायर कीजिए बराबर आधार कितना है, बी डी है, तो बी डी का स्क्वायर कर लीजिए। ठीक है, और यहाँ पे क्या लंब कितना है, लंब है आपका ए डी स्क्वायर, तो ए डी का स्क्वायर कर लीजिए। आपको ए डी का मान ज्ञात करना है। यहाँ पे देखिए ए बी स्क्वायर पक्षांतर करेंगे तो माइनस बी डी स्क्वायर हो जाएगा और ए डी स्क्वायर। ठीक है, यहाँ पे देखिए आपको क्या करना है, कि यहाँ पे आंसर देखिए किस रूप में दिया है answer, D C D C D C D C के रूप में दिया है ना। तो यहाँ पे क्या करेंगे, चेंज करेंगे। तो आप देखिए ए बी स्क्वायर के जगह पे आपको क्या रखना है, डी सी रखना है, ये ध्यान दीजिएगा। और डी सी क्या होता है, देखिए यहाँ पे सी डी दिया है तो ये आधा है ना, तो सभी भाग क्या करेंगे, दो का यदि हम भाग दे देते हैं, यदि इसमें भी दो का भाग दे दें, इसमें भी दो का, इसमें भी दो का भाग दे देंगे तो आधा हो जाएगा। और ये आधा किसके बराबर हो जाएगा, डी सी के बराबर हो जाएगा। किसके बराबर होगा, डी सी के बराबर हो जाएगा। होगा कि नहीं होगा। अब यहाँ से क्या करते हैं, यदि डी सी बराबर ए बी का आधा है ना, तो ए बी की जगह कितना रख सकते हैं, दो का गुणा कर लीजिए तिर्यक, तो दो डी सी बराबर ए बी हो जाएगा तिर्यक। तो इसका मतलब हुआ कि जहाँ ए बी है वहाँ पे हम क्या रख सकते हैं, दो डी सी, ठीक है। और इस पर स्क्वायर है तो इसको स्क्वायर कर लेंगे बराबर। और बी डी क्या है, इसका आधा है ना, देखिए बी डी क्या है, ये तो खुद आधा, तो बी डी बराबर डी सी खुद है, तो आप बी डी की जगह डायरेक्ट डी सी रख सकते हैं। यहाँ माइनस है तो माइनस रहने दीजिए ना, डी सी का स्क्वायर कर लीजिए, ए बी डी की जगह डी सी कर लेंगे, इसलिए कि आंसर जो आपको दिया है डी सी के रूप में दिया है। देखिए इसका दो दुना के चार, D C square minus D C square बराबर ए डी स्क्वायर हो जाएगा। अब यहाँ से देखिए चार डी सी में से एगो डी सी घटा दिए, तीन D C square A D square हो जाएगा। यहाँ पे ए डी स्क्वायर का मान क्या है, तीन डी सी स्क्वायर के बराबर है। तो देखिए ऑप्शन में तीन डी सी कहाँ पे दिया है, तो देखेंगे ऑप्शन तो तीन डी सी यही दिया, तो इसका सही जवाब क्या होगा, ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, देखिए यहाँ पे आपको 20 बहुविकल्पी प्रश्न बताए हैं, इस 20 बहुविकल्पी प्रश्नों को आप जरूर तैयार कर लीजिएगा। आपके बोर्ड के एग्जाम में जितने क्वेश्चन कराए हंड्रेड परसेंटेज सभी आने वाले प्रश्न कराए हैं, इन प्रश्नों को आप जरूर हल कर लीजिएगा। ठीक है।